बॉलिवूड एक्ट्रेस राखी सावंत और विवादो का पुराना नाता रहा है। राखी सावंत की कॉंट्रवर्सी का विरोध समाज का एक बड़ा तपका करता रहा है। जबकि इसके उलट उनकी फैन फॉलुविंग भी बहुत ज्यादा है। आज 25 सितंबर को राखी अपना जन्ग दिन मना रही हैं। और आज हम राखी सावंत की उन बड़ी कॉंट्रवर्सी पर चर्चा करते हैं जिनोंने खूब सूर्थियां बड़ोगी। राखी सावंत अपनी साधी को लेकर कई बार चर्चा में आये। लेकिन वो आज भी सिंगल हैं। साल 2009 में राखी का स्वयंबर नैसनल टीवी पर दिखाया गया। लेकिन स्वयंबर के बाद भी उनकी साधी महज एक विवाज बन कर रहा गया। हाल ही में राखी ने अपनी साधी को लेकर खुलासा किया था। उन्होंने कहा था कि उनका पती लंदन में रहता है। हाला कि उन्होंने अपने पती की तस्वीर अभी तक शेयर नहीं की है। लेकिन वो खुद को साधी सुधा बताती है। राखी ने दिपव कलाल के साथ भी साधी करने की बाद कही थी। दोनों ने एक साथ प्रेस कॉन्फरेंस की थी, यहां दोनों ने कहा था कि वो अमेरिका में शादी करेंगे, लिकिन बाद में राखी ने इससे इंकार कर दिया। बॉलिवूट की ड्रामा क्वीन राखी सावंत ने अपने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर सेयर की थी, इस तस्वीर में राखी ने पाकिस्तान का जंडा पकड़ा हुआ था। इस पर राखी ने शिकायज भी दर्च कराई थी, राखी का कहना था कि मीका ने उनसे बिना इजाज़त के ही उन्हें किस्तान किया था। राखी सावन टीबी के बड़े रियल्टी शो बिग बॉस सीजन वन और नजबलिय सीजन त्री का हिस्सा रह चुकी है। उन्होंने बिग बॉस में तो आराम से टास्क कियें। लेकिन नजबलिय में उन्होंने चैनल के खिलाब शिकायद दर्च करवाई थी। राखी का कहना था कि चैनल ने वोटो से छेड़ छाड़ की है। वही राखी ने सनी लियोन का हिंदी फिल्म इंडर्ष्ट्री में आने का समर्थन किया था। जबकि एक इंटर्वियू के दोरान उन्होंने सनी लियोन का समर्थन करते हुए कहा था कि अगर मुझे मौका मिलता है तो मैं भी पॉन्स्टार बनूँगी। आज राखी अपना 43 स्वा जन दिन मना रही है और इस खास अवसर पर पूरे प्रभातवार्ता की टीम की तरफ से राखी को जन दिन की ठेड़ सारी सुबकाम है। व्योरोन पोर्ट प्रभातवार्ता